हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत करते हैं खूबसूरत पर्सलेन से और यहाँ पर कोचिया भी आप देख रहे हैं, बहुत ही अच्छे से ग्रोथ चल रही है। किसी भी तरह से कोई पिंचिंग मैंने नहीं किया है कोचिया के Plant को और बेबी Plant लाकर मैं लगाई थी पाँच पाँच रुपये में। और यहाँ एक्जोरा के तीन Plant आप देख रहे हैं, रेड, येलो और पिंक। पूरे दिन की सनलाइट में होने के कारण जो पिंक एक्जोरा है उसका फ्लावर का कलर भी वाइट जैसे दिख रहा है, फैट हो रहा है दिन भर की सनलाइट मिलने के कारण। और ये देखिए बर्ड्स बन गए हैं सनफ्लावर में। और आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ Plant shopping. समर सीजन का पहला Plant shopping मैंने किया है तो उसी को शेयर करूँगी, नाम भी बताऊँगी और किस price में मुझे मिला है वो भी बताऊँगी। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहे और पसंद आए तो like, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। तो एक्चुअली ये हुआ कि कल हमको जाना था शादी में और देखिए एक अपडेट देख लीजिए पोर्चुला का, जो मेरी फ्रेंड ने, फ्रेंड तो नहीं बोलूँगी, सब्सक्राइबर है वो, उड़ीसा से जो ऑनलाइन Plant मेरे लिए भेजे थे कटिंग, उसका अपडेट है ये और उसमें बर्ड्स कल खिल जाएँगे। तो पोर्चुला का पर्सलेन एकदम इजी टू ग्रो Plant होता है कटिंग से। और यहाँ लेंटाना की कटिंग देख रहे हैं। तो मैं आपको बताने वाली थी कि कल हम गए थे शादी में, रायपुर गए थे, राजधानी। यहाँ से लगभग 130 किलोमीटर दूर है। तो कार से गए थे तो उसका मैंने फ़ायदा उठा लिया। बहुत सारी shopping करके लाई हूँ मैं और पॉट की भी shopping करी हूँ और Plant की भी। तो नर्सरी विजिट हमने किया कल, तो कुछ नर्सरी गए थे, दो ही नर्सरी गए थे। नर्सरी विजिट का भी वीडियो मैं शेयर कर दूँगी आप लोग से। तो दो नर्सरी मैंने फ़र्स्ट टाइम रायपुर की नर्सरी का विज़िट किया है, तो वहाँ मुझे कुछ प्लांट्स पसंद आ गए। वैसे तो बहुत सारे प्लांट्स पसंद आए थे, लेकिन मैंने कुछ प्लांट्स ख़रीदे हैं, तो वन बाई वन उसी को मैं आपसे शेयर करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो Plant है वो एग्लोनिमा है। ये मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत खूबसूरत। वैसे मेरे पास तीन वैरायटी है एग्लोनिमा की, लिपस्टिक, स्नो वाइट और चाइनीज़ एवरग्रीन। तो ये चौथा एग्लोनिमा का Plant मैंने ख़रीदा है और ये पाँच इंच के पॉट में लगा हुआ है, नर्सरी पॉट में, और ये चिकनी मिट्टी में लगा हुआ है। अभी मैंने इन सारे प्लांट्स में पानी दिया है, सूख गए थे मिट्टी तो। और इसके देखिए पत्ते देखिए कितना प्यारा लग रहा है, देख रहे हैं फ्रेंड्स। और एक एग्लोनिमा और ख़रीदा है मैंने, ये देखिए ये थोड़ा सा रेयर होता है और कॉस्टली भी होता है, ये वाला बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है। तो ये चार इंच के पॉट में लगा है, थोड़ा सा छोटा है ये पॉट। पिंक एग्लोनिमा बोलते हैं इसके जो पत्ते होते हैं ना वो बहुत खूबसूरत होते हैं। तो ये दोनों Plant मुझे ढाई ढाई सौ रुपये में मिला है। तो ये जो पिंक वाला है ना, इसको ढाई सौ में इसलिए दे दिए क्योंकि छोटा Plant है। इसका बड़ा Plant तो साढ़े तीन सौ रुपये बोल रहे थे, तो दोनों को मुझे पाँच सौ में दे दिए। और एक मैंने लिया है जीजी Plant, इसको भी मुझे लेना था, विश लिस्ट में था ये Plant मेरे, तो कल मैंने इसको भी ख़रीद लिया। ये देखिए, ये कितना अच्छा लग रहा है ये भी। और ये जीजी Plant मुझे मिला है दो सौ रुपये में। ये भी कॉस्टली ही आता है और इसके पॉट देख लिए, पाँच इंच के पॉट में लगा हुआ है और काफ़ी घना Plant है, बहुत सारे प्लांट्स नीचे से निकल रहे हैं। तो ये भी बहुत खूबसूरत Plant होता है, इंडोर Plant. ये एक Plant मैंने इसे ख़रीदा। और नेक्स्ट जो Plant है वो है हमारा रबर Plant, और ये वेरीगेटेड रबर Plant है। और ये मुझे मिला है एक सौ पचास रुपये में। इसका थोड़ा सा जो बड़ा Plant था वो ढाई सौ रुपये बोल रहे थे और इससे थोड़े बड़े पॉट में लगा था। ये चार इंच के पॉट में है और वो छः इंच के पॉट में लगा था। तो उसको डेढ़ सौ, इसको डेढ़ सौ में दिया उन्होंने और वो वाला ढाई सौ बोल रहे थे, तो मैंने इसे ले लिया। ये भी बहुत खूबसूरत एयर प्यूरीफायर Plant होता है। इसका ग्रीन पत्ते वाला है मेरे पास और कटिंग से बहुत इजीली ग्रो होता है। मैंने उसे कटिंग से ही लगाया है ग्रीन पत्ते वाले को। और अगला जो Plant है वो फ्लावरिंग Plant है, लेंटाना। ये भी मेरे विश लिस्ट में था, बहुत दिनों से मैं इसे ढूंढ रही थी, पर्पल वाला लेंटाना। तो ये मुल मिल गया मुझे वहाँ, तो इसको भी मैंने ख़रीद लिया और ये मुझे मिला है थर्टी रुपीज़ में। वैसे लेंटाना ये वाला तीस रुपये में मिल ही जाता है फ्रेंड्स। तो काफ़ी खूबसूरत Plant होता है। इसकी कटिंग लगाकर मैं बहुत सारे Plant तैयार कर लूँगी और हैंगिंग बास्केट में भी बढ़िया लगता है ये वाला Plant. नेक्स्ट जो Plant है वो एक्जोरा, इसको भी मुझे लेना था, येलो येलो एक्जोरा। मैंने इसका Plant दो साल पहले ख़रीदा भी था, वो थोड़ा सा तो वो वाला ख़राब हो गया मेरा, तो इस बार मैंने फिर लिया है। और ये चिकनी मिट्टी में लगा हुआ है, लाल मिट्टी में। तो इसकी रिपोर्टिंग करूँगी मैं, फ्लावरिंग Plant की रिपोर्टिंग तो कर ही दूँगी एक दो दिन में, और जो इंडोर Plant है उनको उसी में रहने दूँगी। और देखिए बर्ड्स भी काफ़ी अच्छे से बने हुए हैं और बहुत प्यारा सा Plant होता है ये, देखिए ये। और ये मुझे मिला है एट्टी रुपीज़ में। नेक्स्ट जो Plant है वो हमारा टेक्सास रेंज का है। इसको भी मुझे लेना था काफ़ी दिनों से। इसमें पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं और ये भी काफ़ी मेच्योर Plant है और लाल मिट्टी में ये भी लगा हुआ Plant है। देखिए नीचे से रूट्स भी निकल आए हैं इसके, तो काफ़ी मेच्योर Plant है और ये मुझे मिला है पचास रुपये में। कटिंग से ये भी बहुत इजीली ग्रो हो जाता है ये Plant और इसके फ्लावर बहुत खूबसूरत होते हैं। रुक रुक कर इसमें फ्लावरिंग बारह महीने होते रहती है फ्रेंड्स।
नेक्स्ट जो Plant है वो बहुत ही प्यारा सा टिकोमा है, ये भी मेरे विश लिस्ट में था, ऑरेंज वाला टिकोमा, और ये मिल गया वहाँ फाइनली, तो इसको भी मैंने ले लिया। इसका येलो कलर का है मेरे पास, और देखिए ये काफ़ी बड़े ग्रो बैग में लगा हुआ है, आठ इंच के ग्रो बैग में लगा हुआ है ये Plant. और ये भी काफ़ी मेच्योर Plant है, इसकी भी रिपोर्टिंग मैं करूँगी, बड़े पॉट में इसको शिफ्ट कर दूँगी। तो देखिए ये ऑरेंज वाला मेरे पास ऑरेंज वाला भी है, लेकिन उसके फ्लावर थोड़े से अलग हैं। और ये देखिए ये बहुत प्यारा, देखिए येलो है पहले से ही मेरे पास, और ऑरेंज वाला मुझे लेना था तो ये भी मिल गया। तो इसकी price है सौ रुपये, सौ रुपये में मिला है और काफ़ी बड़ा सा Plant है, छोटा Plant ही पचास साठ रुपये में आता है इसका। तो काफ़ी मेच्योर Plant है, इसलिए इसकी price सौ रुपये लगाया उन्होंने। और एक टिकोमा और लिया है मैंने, इससे भी मुझे लेना था काफ़ी दिनों से। और देखिए ये आठ इंच के पॉट में लगा हुआ है प्लास्टिक के, और ये पर्पल कलर का है। ये देखिए फ्रेंड्स, आठ इंच के पॉट में लगा हुआ है। उसके बाद भी मैं इसे रिपॉट करूँगी। और ये पर्पल कलर का है। कल दो तीन फ्लावर इसमें खिले हुए थे। चूँकि हमें रात हो गया, हम रात के डेढ़ बजे पहुँचे हैं वापस, जिसके कारण बहुत सारे फ्लावर भी झड़ गए और गाड़ी के गाड़ी की डिक्की में सारे प्लांट्स को रख कर लाए हैं, तो प्लांट्स के जो फूल थे वो भी गिर गए हैं फ्रेंड्स। तो इसको भी मैंने ख़रीदा है, तो ये भी एक सौ तीस रुपये में मिला। पॉट के कारण, पॉट के कारण थर्टी रुपये एक्स्ट्रा ले लिए। और काफ़ी मेच्योर Plant है, ये भी बड़ा सा Plant है, जड़ काफ़ी फैल गई है इसकी भी। तो नेक्स्ट जो Plant है वो हमारा पोनीटेल प्लांट है ये। इसको नोलिना पाम भी बोला जाता है और इसके कोडेक्स के कारण ही मैंने इसे ख़रीदा है। और देखिए ऊपर से कितना प्यारा लग रहा है, बिल्कुल पोनीटेल की तरह, देख रहे हैं कितना सुंदर लगता है। तो इसकी price है ढाई सौ रुपये। ये ढाई सौ रुपये में मुझे मिला है और ये भी आठ इंच के पॉट में लगा हुआ है। तो देखूँगी इसको भी रिपॉट करने का रहेगा तो करूँगी, नहीं तो इंतज़ार करूँगी बारिश का। और सबसे ज़्यादा जो मुझे पसंद आया है अडेनियम, वाइट वाला अडेनियम। आ, मेरा बहुत शौक़ था इस Plant को लेने का। और ये भी काफ़ी मेच्योर Plant, ये लगभग दस या बारह इंच के ग्रो बैग में लगा हुआ है। और देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं। और ये रेतीली मिट्टी में लगा हुआ है, लाल वाली रेतीली मिट्टी में। तो इसकी भी रिपोर्टिंग मैं कर दूंगी फ्लावरिंग Plant की, बिना रूट्स को डैमेज किए हुए करूँगी इसकी रिपोर्टिंग। और देखिए काफ़ी बड़ा सा Plant है और काफ़ी पुराना Plant भी लग रहा है और मुझे लगता है इसे कटिंग से तैयार किया गया है, क्योंकि कोडेक्स उतना अच्छा नहीं लग रहा है इसका। और काफ़ी सारे फ्लावर खिले थे इसमें भी कल, लेकिन वो भी झड़ गए।
तो ये मुझे मिला है एक सौ पचास रुपये में। तो डेढ़ सौ में कोई महँगा डील नहीं है एडेनियम का। और ये दो कटिंग मैंने लिया है उनसे। ये देखिए फ्रेंड्स, एक ये Plant और एक है ये क्वाइन Plant, शायद इसे डॉलर Plant भी कहते हैं। बहुत सारा ऐसे ज़मीन पर लगा हुआ था। वैसे तो इसके बास्केट भी थे, काफ़ी महंगे बता रहे थे, सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये बोल रहे थे इसके बास्केट को। और पॉट वाला भी वैसे ही price था। तो ज़मीन में भी काफ़ी फैला हुआ था ये। तो मैंने उनसे कहा चेंज नहीं था, ट्वेंटी रुपीज़ वो मुझे वापस करने वाले थे ट्वेंटी रुपीज़, तो उनके पास चेंज नहीं था। तो मैंने कहा इसकी कटिंग दे दीजिए, तो उन्होंने दे दिया। तो ये सारी shopping मैंने करी है। कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर। Happy gardening, bye, thank you.